सिटी न्यूज जारकन वगपाएं जारकन की तमाम खबरें नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर हेमन्त अचाओ जारकन बचाओ रैली के माद्दम से शिनिवार को भाजपाईयों ने सदर प्रखन मुख्याले में प्रदेशन किया जारान भाजपाई हेमन्त सरकार पर जमकरबर से सभा को संबधित करते हुए पूर्वस सांसद रविंज रायने राजजे की सित्ता रूर दल जी एमेम और कॉंगस को जारकन के लिए महामारी बताते हुए कहा कि इससे पहले कि महामारी पुरे राजज को तभा करें इससे पहरे सरकार को उखाड़ फेकनी की जरूरत है क्योंकि महामारी के कारन हुए मौत को लोग भूले नहीं है। आसे मेज जे-म-म और कॉंगस के इस हिमनत सरकार को उखाड़ फेकना ज़रूरी हो गया है। पूरुविधाक नर्भे शाहबादी भी हिमंत सरकार पर बरसते हुए कहा कि राजी सरकार को लूटने की छूट नहीं दी जा सकती है। भाजपाब EDI कर विभाग और CBI को हर तरह का सहयोग देगी कि वो खुलकर हिमंत सरकार के खिलाफ करी करवाही करें और जमीन के साथ खरिश डूटने वाले सरकार को सत्तक से उखार फिकें। बिश्टधी कारियों के सहयोग से हिमंत सरकार सत्ता पर है कही असार ना हो कि आने वाले दिनों में हिमंत सरकार को मुझ हिपाने के लिए भी जगा नहीं वले। संबोधन के क्रम में पूरु विधाक ने कॉंगस नेता बंदू तिर्गी पर भी हमला करते हुए का कि उन्हें खुली चुनौती है कि भाजपन नेता कब और कहा जाए। झाल कर सकता कि भाजब कर दिनों में हिए झाल को झाल को झाल कि भाजब में जाए।